Hello everyone, welcome to Aparna's kitchen. मैं हूं अपर्णा। फ्रेंड्स, आज मैं लाई हूं लौकी की एकदम नई रेसिपी। और लौकी सभी को खाना पसंद नहीं होता है, तो आज हम इस तरह से बनाएंगे कि लौकी सभी की फेवरेट हो जाएगी। और अगर आपने ये वीडियो देखने के बाद लौकी बनाई इस तरह से तो सभी प्लेट चाट चाट के खाएंगे, इतनी ही सबको पसंद आएगी। तो चलिए बनाते हैं। तो यहाँ पे मैंने देखिए दो लौकी ली हैं। तो लौकी बहुत ही पतली होनी चाहिए, छोटे साइज़ की हो वही लौकी लीजिएगा। तो देखिए इन्हें मैंने छील के धुल लिया है। अब हम इन्हें कट करेंगे। तो इस तरह से हमें इन्हें कट करना है, बहुत छोटे पीस नहीं कट करने, ना ही बहुत बड़े। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी ही न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर कीजिएगा। तो देखिए मैंने सारी लौकी के पीसेस को कट कर लिया है। अब हमें बीच से इस तरह से इसका ये जो पार्ट है ये निकाल देना है। तो हम एक पीलर लेते हैं, पीलर की हेल्प से इसे निकाल देंगे। देखिए इस तरह से। तो आप स्पून की पीछे की साइड से भी निकाल सकते हैं ये, नहीं तो आपके पास पतला नाइफ़ है उससे भी निकाल सकते हैं। पीलर से बहुत आसानी से निकल जाता है। देखिए इस तरह से हम अपने सारे पीस तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए मेरे सारे पीस तैयार हो गए हैं। और लौकी का जो पार्ट मैंने निकाला है उसको हम फेंकेंगे नहीं, उसको हम यूज़ करेंगे। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट स्टेप क्या है। तो यहाँ पे देखिए मैंने आधा कप chana dal ली है और इसे मैंने दो घंटे पहले भिगो दिया था, अच्छे से भीग गई है देखिए। और अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे शाम को भिगो सकते हैं, ओवरनाइट के लिए आप इसे भिगो दीजिए, अच्छे से भीग जाएगी। और नहीं तो आप दो घंटे के लिए भिगो दीजिए, अच्छे से भीग जाती है। तो हमें इसे एक मिक्सी के जार में ऐड करना है। और इसे मैंने दो से तीन बार धुल लिया अच्छे से। और अब यहाँ पे पानी बिल्कुल भी नहीं इसमें आना चाहिए, तो पानी अच्छे से निकाल दीजिएगा। और अब हम इसमें चार से पाँच लहसुन की कलियाँ ऐड करेंगे, साथ ही एक छोटा टुकड़ा अदरक का इस तरह से कट करके ऐड करेंगे ताकि अच्छे से ग्राइंड हो सके। तो अब चलिए हम इसको ग्राइंड कर लेते हैं। तो मिक्सी को रोक रोक के चलाइएगा, इसे हमें दरदरा पीसना है। तो देखिए हमारा इस तरह से इसका पेस्ट रेडी हो गया है। थोड़ा सा दरदरा है, इस तरह से होना चाहिए और एकदम फाइन नहीं करना है। तो अब हम इसको निकाल लेंगे एक बोल में। यहाँ पे जो हमारा पेस्ट है पतला नहीं होना चाहिए, इसलिए पानी आपको बिल्कुल भी नहीं इसमें ऐड करना है, एक चम्मच भी नहीं। और इस तरह से हमारा पेस्ट होना चाहिए। तो ये थोड़ा सा भी गीला नहीं होना चाहिए, अगर थोड़ा सा भी गीला हो गया तो फिर अच्छे से नहीं बनेगा। और अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा चम्मच लिया है कसूरी मेथी और वन फोर टी स्पून से थोड़ा सा कम लिया है अमचूर पाउडर खटास के लिए। वन फोर टी स्पून लिया है मैंने रेड चिली पाउडर, बहुत थोड़ा सा लिया है करीब दो पिंच के करीब हल्दी पाउडर। साथ ही मैंने लिया है बहुत थोड़ा सा धनिया पाउडर और वन फोर टी स्पून मैंने लिया है जीरा। अब थोड़ा सा डाल देंगे इसमें गरम मसाला। तो गरम मसाला पूरी तरह ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डालें, नहीं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। और इसकी जगह आप कोई और मसाला ऐड करें, जैसे किचन किंग मसाला या फिर जो भी मसाला आपको अच्छा लगता है, छोले मसाला, वो इसमें ऐड कर सकते हैं। अब अच्छे से मिक्स कर दिया है। यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग हम नमक ऐड करेंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर देते हैं।
और इधर देखिए हमारे जो लौकी के पीसेस हैं, इनमें हम इन्हें अच्छे से स्टफ़ कर देते हैं। और यहाँ पे आप स्पून से कर सकते हैं, नहीं तो आप इस तरह से हाथों से कर दीजिएगा, आसानी से हो जाता है। इस तरह से इसको दबा दबा के भरना है और दोनों साइड अच्छे से भर देना है। देखिए अगर हल्का भरेंगे तो ये निकल जाएगा, तो इस तरह से बहुत दबा दबा के इसको भरना है। तो फ्रेंड्स अगर लौकी की आपको और भी रेसिपी देखनी है तो उनका लिंक मैं दे दूँगी, आप चेक करना। तो लौकी की बहुत सारी रेसिपी मेरे चैनल पे हैं नई नई, तो आप उन्हें भी ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी और मेरे वीडियो को लाइक भी कीजिएगा। तो देखिए मैंने इस तरह से सारे पीसेस स्टफ़ कर लिए हैं। और यहाँ पे देखिए जो स्टफिंग ये बच गई है, इसे आप पराठा बना सकते हैं, बहुत ही अच्छे लगते हैं इसके पराठा। अब देखिए देखते हैं आगे का स्टेप क्या है। तो यहाँ पे देखिए एक इस तरह से आपको प्लेट ले लेनी है, इस तरह से छोटी बड़ी प्लेट जैसी भी हो आप ले सकते हैं। मेरे पास ये थी तो मैंने ये ले ली। अब हम सारे पीसेस इस तरह से इसमें रख देंगे और इन्हें खड़ा मत रखिएगा, इस तरह से लिटा के ही रखना है, नहीं तो इसकी जो स्टफिंग है निकल जाएगी और चिपक भी जाएगी प्लेट में। तो हम इस तरह से सारे पीस अपने अरेंज कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए मैंने एक कढ़ाई में पानी गर्म किया है करीब डेढ़ ग्लास, और इसमें मैंने एक स्टैंड रख दिया है। स्टैंड नहीं है तो आप इस तरह से कटोरी को उल्टा करके रख दीजिए। तो प्लेट डायरेक्ट कढ़ाई में नहीं रखनी है या भगोने में। तो अगर आपके पास स्टीमर है तो आप स्टीमर ले सकते हैं। तो इस तरह से डायरेक्ट प्लेट कढ़ाई में नहीं रखनी है क्योंकि प्लेट पानी में टच नहीं होनी चाहिए। तो इस तरह से हमें इसे रखना है। अब हम इसे ढक देते हैं। तो अब हम इसे स्टीम होने देंगे करीब दस मिनट के लिए लो टू मीडियम हीट पे। और तब तक इधर देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक टमाटर लिया है। टमाटर को हम ग्राइंड जार में ऐड करेंगे। साथ ही हम इसमें जो हमारा लौकी का बीच वाला पार्ट निकला था उसको भी हम इसी में ऐड कर देंगे और इसको हम अच्छे से ग्राइंड करेंगे। तो इसका हमें पेस्ट बना लेना है। और देखिए इसका पेस्ट भी तैयार हो गया है। और यहाँ पे जो इसका कलर है ये लौकी की वजह से थोड़ा सा वाइट आया है। तो अब हम उसी जार में एक बड़े साइज़ का प्याज लेते हैं और तीन से चार लेंगे यहाँ पे लहसुन की कलियाँ, इनको भी डाल देंगे। अब हम इसका भी पेस्ट बना लेते हैं। तो अब देखिए यहाँ पे मैंने एक पैन लिया है। पैन में हम सरसों का तेल ऐड करेंगे करीब तीन चम्मच, और तेल गर्म होते ही हम इसमें जीरा ऐड करेंगे। और जीरे को थोड़ा सा हम फ्राई कर लेते हैं क्योंकि यहाँ पे तेल बहुत ज़्यादा नहीं गर्म होना चाहिए वरना जो जीरा है जल जाएगा। तो जीरे को अच्छे से क्रैकल होने देंगे। देखिए जीरा हमारा अच्छे से क्रैकल हो चुका है। और जैसे ही जीरा हमारा क्रैकल हो जाएगा हम इसमें रेड चिली पाउडर ऐड करेंगे करीब आधा छोटा चम्मच। तो यहाँ पे आप कश्मीरी रेड चिली पाउडर ले सकते हैं, उससे कलर बहुत अच्छा आता है। तो अब देखिए हम इसमें प्याज और लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे और इसे हम फ्राई कर लेते हैं। तो आप यहाँ पे प्याज को बारीक काट के भी ऐड कर सकते हैं।
या फिर आप इस तरह से पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं। तो जो भी आपको सही लगे आप यहाँ पे उस तरह से प्याज ऐड कीजिए, क्योंकि ग्रेवी में इस तरह से पेस्ट ऐड करते हैं तो इसकी जो ग्रेवी की थिकनेस है बहुत अच्छी आती है। तो अब देखिए यहाँ पे हम कुछ और मसाले इसमें ऐड करेंगे, करीब आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, क्योंकि मैंने इसमें बेसिक मसाले ही ऐड किए हैं और बहुत ज़्यादा मसाले नहीं ऐड करेंगे। अब हम इसको इस तरह से खुला ही थोड़ी देर के लिए पका लेते हैं। और देखिए मसाले हमारे भुन चुके हैं, इसमें ऑयल भी रिलीज़ हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर और लौकी की जो प्यूरी बनाई थी वो हम डाल देते हैं इसमें। अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। फ्रेंड्स यहाँ पे लौकी की वजह से टमाटर का कलर थोड़ा सा चेंज हुआ है, वरना यहाँ पे अगर आप एकदम रेड टमाटर लेते हैं तो भी थोड़ा सा कलर चेंज हो जाता है, क्योंकि इसमें लौकी ऐड की है। अब हम इसको ढक देंगे और यहाँ पे अब हम अपनी लौकी को चेक करते हैं। तो देखिए लौकी को हम इस तरह से नाइफ़ से या फिर आप फॉक से इस तरह से चेक करेंगे। तो देखिए लौकी सॉफ्ट हो गई है और हमें बस इतना ही इसको पकाना है अभी। तो अब हम इसको हटा लेते हैं और इसको अब हम अलग रख लेंगे। और यहाँ पे देखिए जो इसकी स्टफिंग है ये भी अच्छे से कुक हो गई है, टाइट हो गई है एकदम। अब चलिए मसाले चेक करते हैं। तो मसाले भी देखिए अच्छे से भुन चुके हैं। देखिए तो यहाँ पे मसालों को मैंने करीब दो मिनट के लिए लो हीट पे भुना है इस तरह से, और बहुत अच्छे से भुन चुके हैं, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। तो मसाले अच्छे से भुने होते हैं तो सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनती है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे देखिए अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। तो जिसमें प्याज मैंने पीसा था उसी जार में मैंने थोड़ा पानी लिया है और करीब ये डेढ़ कप पानी होगा तो मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है। थोड़ा सा पानी हम इसमें और ऐड करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप जैसी ग्रेवी रखना चाहते हैं वैसे आप यहाँ पे पानी ऐड करें। तो यहाँ पे करीब आधा कप पानी मैं और ऐड करूँगी, क्योंकि ये सब्ज़ी थोड़ी सी थिक ही अच्छी लगती है, थिक होगी तो ज़्यादा अच्छी लगेगी। तो यहाँ पे मैंने उसी हिसाब से पानी ऐड किया है। अब हम नमक ऐड कर देंगे अपने स्वाद के अनुसार और इसको अब हम ढक देते हैं। ढक के हम इसमें एक बॉयल आने तक इसका वेट करेंगे। देखिए फ्रेंड्स करीब दो मिनट हो चुके हैं और यहाँ पे अच्छा सा बॉयल आ चुका है। मसाले भी बहुत अच्छे से पक चुके हैं। और अब हम अपने यहाँ पे लौकी के पीसेस ऐड कर देंगे। तो एक एक करके सारे पीसेस इसमें ऐड कर देने हैं। तो अब हम इनको अच्छे से मिक्स कर देते हैं, क्योंकि अच्छे से इनके अंदर ग्रेवी चली जाए और अच्छे से ये मतलब मसालेदार हो जाए अंदर तक। तो अब हम इन्हें ढक देंगे। ढक के हम इन्हें पका लेते हैं करीब दो मिनट के लिए। और देखिए दो मिनट बाद हम चेक करते हैं। तो यहाँ पे हम इन्हें दोबारा से टर्न कर देते हैं इस तरह से। और यहाँ पे जो खुशबू आ रही है बस आप बनाएंगे तभी आप जान पाएंगे कितनी अच्छी खुशबू आ रही है फ्रेंड्स। तो इस तरह से आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और इसे आप किसी भी पार्टी में बना सकते हैं, बहुत ही अच्छी लगती है। तो थोड़ा सा गरम मसाला ऊपर से स्प्रिंकल किया है मैंने, तो आपको पसंद है तो आप कीजिएगा, वरना ये ऑप्शनल है। और अब हम इसको दोबारा से ढक देते हैं तब तक जब तक ये अच्छे तरह से कुक ना हो जाए।
तो देखिए अब मैंने यहाँ पे करीब से तीन मिनट के लिए लो हीट पे कुक किया है। अब डाल देंगे इसमें धनिया पत्ती और इसे मिक्स कर देते हैं। और इससे पहले हम आपको देखिए दिखाते हैं अच्छे से ये पक गई है। देखिए कितने अच्छे से मैश हो रही है और देखिए ग्रेवी कितनी अच्छी लग रही है। तो इस तरह से आप बनाएंगे तो बस खाने वाले तो खाते ही रह जाएंगे। तो चलिए अब हम इसे हटा लेते हैं गैस से और अब हम इसे सर्व करते हैं। फ्रेंड्स, इस तरह से आप बनाइए इसे, आप रोटी, पराठा, नान किसी के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही यूनिक लगती है। आप इसे राइस के साथ एंजॉय कीजिए। तो लौकी वही है और मसाले भी वही हैं और बनाने का तरीका कुछ डिफरेंट हो जाता है। तो सब्जी बस देखने लायक होती है और स्वाद भी कई गुना बढ़ जाता है फ्रेंड्स। तो इस तरह से आप इसे बनाइए और इसे एंजॉय कीजिए। तो एक बार अगर इस रेसिपी को खाएंगे तो आप हर बार ऐसे ही बनाना चाहेंगे। तो अब देखिए इसकी जो स्टफिंग है बहुत अच्छे से कुक हुई है, बहुत ही अच्छा फ्लेवर है। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कीजिए और मेरे चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ऐसी ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.